जैसे ही नीट की एग्जाम खत्म होती है, हर बच्चे के दिमाग में सिर्फ दो ही सवाल घूमते हैं, एक कि उसका स्कोर क्या आएगा और दूसरा कि कट ऑफ क्या निकलेगा। तो आपका स्कोर क्या आएगा उसके लिए हमने आपको आंसर की बताई और आप बेहतर जानते हैं कि आपका स्कोर कितना आएगा। लेकिन एक ऐसी चीज है जो हम बेहतर जानते हैं कि कट ऑफ क्या निकल सकता है। तो इसीलिए मैं तुषार पटेल आप सभी के लिए लाया हूं एक्सपेक्टेड कट ऑफ ऑफ 2024। जी हां, तो बच्चों तैयार हो जाइए क्योंकि आज आपको रियलिटी पता चलेगी कि कट ऑफ लिटरली कितना होना चाहिए। और हम यहां पे सिर्फ यूं यूं इधर उधर की बातें करके आपको नंबर्स बताने नहीं आए। We took time so that we can get all the datas जो जरूरी होता है कट ऑफ को कैलकुलेट करने पे। काफी सारे फैक्टर्स को काउंट करके, काफी सारे फैक्टर्स को कंसीडर करके इन कट ऑफ के ऊपर आए हैं। काफी सारे एक्सपीरियंस्ड फैकल्टीज के पास बात करके हम इन कट ऑफ पे आए हैं। और मैं बहुत प्राउडफुली कह सकता हूं कि ये जो कट ऑफ है ये सबसे पहले इसी चैनल के ऊपर गया था, थ्रू आउट द इंडिया सबसे पहले इसी चैनल के ऊपर अपलोड हुआ था। और ये आपको मैं प्रूफ के साथ बताना चाहता हूं, आपके प्यारे जगराज सर, जिन्होंने NEET 2024 एक्सपेक्टेड कट ऑफ 5 मई को ही रिलीज कर दिया था। 5 मई को ही, सोचो आपकी जिस दिन एग्जाम है उसी दिन सबसे पहला कट ऑफ का जो अनाउंस किया था एक परफेक्ट मेजर के साथ कि इतना कट ऑफ हो सकता है, वो इसी चैनल पे अनाउंस हुआ है। तो बाकी जिसको कहना है कहने दो, सबसे पहले सबसे सटीक, लेकिन एक्चुअली में तो सबसे पहले और सबसे सटीक हम ही हैं। तो चलिए मैं इसीलिए जिन्होंने सबसे पहले ये कट ऑफ अनाउंस किया उन्हीं महारथी को बुलाना चाहूंगा। जगराज सर जरूर आइए।
बिल्कुल सर, बिल्कुल बिल्कुल। तो बच्चों देखो, अपना पेपर जो है, अगर पेपर का लेवल था वो मॉडरेट था, लेकिन फिर भी क्वेश्चन अच्छे आए थे और सभी जिन्होंने अच्छे से अटेम्प्ट किया है उन्होंने पेपर बहुत अच्छे से किया। इस वजह से हमारा आकलन था कि लगभग पांच नंबर बढ़ जाएंगे। इस पे चलते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बता देता हूं हमने कौन कौन से फैक्टर मेनली जो कंसीडर किए, जो बहुत बड़े फैक्टर जो इस कट ऑफ को प्रभावित करते हैं। उनमें सबसे पहले देखा था कि कितने नंबर ऑफ एस्पायरेंट्स हैं, नंबर ऑफ स्टूडेंट जो अपीयर हो रहे हैं। आप ध्यान से देखो, 2022 में 18 लाख के आसपास, 23 में 20 लाख के आसपास और 24 में लगभग 24, 2024 में लगभग कितने पहुंच गए, 24 लाख, नियर अबाउट 24 लाख। ये तो एनटीए खुद बड़ा बड़ा लिख के बोल रहा है कि 24 लाख बच्चे इस बार एग्जाम दे रहे थे। लेकिन एक बात और है, आप पैनिक ना हो, परेशान ना हो कि इतने ज्यादा बच्चे हैं। रियल एस्पिरेंट जो रियल में एग्जाम दे रहे हैं वो मुश्किल से लाख से दो लाख, जो जिसने सचमुच में ढंग से तैयारी की है, ठीक है नहीं, वो लाख दो लाख है।
अब एमबीबीएस सीट की बात की जाए तो पहले 43,000 यानी तैंतालीस हजार के आसपास, फिर लगभग अड़तालीस हजार और अब लगभग पचपन हजार। और जब तक आपकी काउंसलिंग होगी तब तक हो सकता है कुछ मेडिकल कॉलेज और अप्रूव्ड हो जाएं और कुछ सीट्स और बढ़ जाएं, क्योंकि अब सीट्स के लिए अप्लाई कर रखा है बहुत सारे मेडिकल कॉलेज ने कि उनकी सीट्स बढ़ा दी जाएं। डेढ़ सौ है तो कोई कह रहा है दो सौ कर दो, किसी के पास सौ है तो कह रहा है डेढ़ सौ कर दें। तो जब तक तुम्हारी काउंसलिंग होगी तब तक नंबर ऑफ सीट्स हो सकता और बढ़ जाएं। ये पचपन का फिगर हो सकता अट्ठावन या साठ तक भी जा सकता है, क्योंकि सरकार इस चीज को लेकर काफी ज्यादा पुश कर रही है कि नंबर ऑफ सीट्स बढ़ें, ठीक है नहीं। और फिर पेपर का लेवल, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो डिसाइड करता है कि भैया कट ऑफ क्या जानी चाहिए। जैसे कि 2022 में मॉडरेट थी, 2023 का पेपर इजी था और इसने कट ऑफ एकदम से ऊपर बढ़ी थी। अच्छा, 24 का पेपर भी मॉडरेट है, मैं बिल्कुल इजी नहीं कह सकता हूं, लेकिन मैं कह सकता हूं मॉडरेट से इजी की तरफ है, मतलब बहुत ज्यादा इजी नहीं था और बहुत मॉडरेट बहुत ज्यादा वो भी नहीं था, ठीक है नहीं। तो हमने लगभग मॉडरेट मान के चला। अच्छा, स्टेट टू स्टेट भी वेरी करती, तो मैं स्टेट की बात बाद में करूंगा, पहले ऑल इंडिया कोटा की बात करता हूं, ठीक है नहीं। तो ऑल इंडिया कोटा की अगर बात की जाए, ये देखो ऑल इंडिया कोटा की बात कर रहे हैं। अच्छा, ये कुछ ट्रेंड रहा 2022 और 23 का मैंने कंपेयर कर दिया है। 2022 में जो वन रैंक आई थी वो 715 वाले नंबर की आई थी और 2023 में ही 720 नंबर पे आई थी। फिर इसी तरह पे 100 को 1000, 2000, 5000, 10000, 15 और 20000। ये 20000 को देख सकते हो साहब, 2022 में 602 नंबर पे और 2023 में 616 नंबर पे, यानी सीधे 14 नंबर का उछाल आया था। आप इस चीज को समझिए, 14 नंबर का उछाल, यानी जो, जो आपकी कट ऑफ है बहुत रफ्तार से आगे बढ़ रही है, इस चीज को समझिए। यहां भी देख सकते हो 2023 में जनरल कैटेगरी की जो कट ऑफ गई थी, ये देखो जनरल कैटेगरी वो 610 मार्क्स गई थी, जबकि ओबीसी में भी लगभग 610 मार्क्स और ईडब्ल्यूएस में 607 मार्क, एससी में 480 और एसटी में 445 मार्क। और ये बगल में उनकी ऑल इंडिया रैंक लिखी हुई है, ये इस रैंक के आसपास गए थे। तो मेरा मानना है कि 2024 में थोड़ी सी कट ऑफ बढ़ेगी, लेकिन कितनी बढ़ेगी, लगभग एक क्वेश्चन मान लो, एक क्वेश्चन की कट ऑफ बढ़ेगी। एक क्वेश्चन का मतलब हुआ लगभग 4 नंबर के आसपास, ठीक है नहीं। तो 4 से 5 नंबर हमने बढ़ा के लिख दी 615। लेकिन नंबर ऑफ सीट्स पे भी डिपेंड करेगा और भी बहुत सारे फैक्टर जो डिसाइड करते हैं, इसलिए हमने प्लस माइनस सिर्फ 3 लिखा है, नॉट 5, ठीक है नहीं। 3 इसलिए लिखा कि थोड़ा बहुत इसमें फ्लक्चुएशन होने को देखने को मिल सकता है, बट बहुत मेजर नहीं। अच्छा, कहोगे कि सर 620 क्यों नहीं लिख दी, क्योंकि कट ऑफ बहुत ज्यादा आगे नहीं जा सकती बेटा, अब इससे ज्यादा पुश करना आसान नहीं है। 600 के बाद कट ऑफ को पुश करना इजी नहीं होता है, उसे आगे पुश करना कठिन होता है। अच्छा, इससे कम क्यों नहीं हो सकती, क्योंकि 610 के तो पहले से ही मेंटली अप्रोच है, हर बच्चा सोच के बैठा कि इतने तो मिनिमम लेके आने यार, इतने के तो उसने तैयारी की, तो इससे कम होने के चांस नहीं है बेटा, बढ़ने के चांस है।
फिर ओबीसी कैटेगरी में देखोगे 610 है तो हमने यहाँ लगभग 612 कर रखा कि ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, एक दो नंबर का ही फर्क पड़ता है। आपने देखा भी होगा कि जनरली ऐसा होता है कि जनरल कैटेगरी और ओबीसी कैटेगरी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी, इन तीनों की रैंक में डिफरेंस होता है, नंबर लगभग बरोबर या फिर एक दो नंबर का ही डिफरेंस आता है, जनरली रैंक में ही फर्क आता है। तो इन तीनों में देख सकते हो 615, 612 और 610 के आसपास, ठीक है ना। हाँ, एस सी एस टी की कैटेगरी की जो कट ऑफ है वो गिर जाएगी। अब यहाँ पे 480 तो मैंने यहाँ पे 490 किया क्योंकि ये बच्चा बहुत मेहनत कर रहा है, इनकी कट ऑफ और बढ़ेगी सब। एस सी एस टी की कैटेगरी 445 तो 450 से भी ज्यादा ही जाएगी, कम नहीं जाएगी। तो ये जो कट ऑफ हमने बताई ये ऑल इंडिया राउंड की और मॉपअप राउंड यानी कि लास्ट राउंड की बताइए बेटा, हमने फर्स्ट राउंड या सेकंड राउंड की बात नहीं कर रहे हैं, हम कह रहे हैं इस पे अंतिम कॉलेज इसी नहीं पे मिलेगा। ये अंतिम कॉलेज की बात हो रही है कि इससे कम मार्क्स तो नहीं होने चाहिए, ठीक है साहब। तो ये ऑल इंडिया कोटा की यानी कि 15% सीट्स की बात कर रहा हूं, ये देखो बकायदा लिख भी दे रहा हूं, ऑल इंडिया कोटा में ये सिर्फ 15% सीट्स की बात हो रही, नॉट 85% स्टेट कोटा की। अगर स्टेट कोटा की तरफ बढ़े
यस तो स्टेट कोटा भी बता ही देते बच्चे को, क्योंकि ये तो मुझे ये जो हमने यहाँ पे दिखाया सर, जब को ये सारी डेटा ये आप ऑलरेडी क्लेम कर चुके थे पूरे इंडिया में सबसे पहले, लेकिन अब बच्चों को इसके अलावा ये 15% का तो हम बता चुके हैं, इसके अलावा जो 85% है जो उनकी स्टेट सीट है उसके बारे में हम और भी डिटेल बता रहे हैं।
बिल्कुल सर, बिल्कुल।
इसमें भी हमने वैसे काफी डिस्कशन करके काफी फैक्टर्स को कंसीडर किया है, जैसे कि उस कॉलेज, उस पर्टिकुलर स्टेट से एस्पिरेंट्स कितने होते हैं, उस पर्टिकुलर स्टेट में मेडिकल कॉलेजेस कितनी है, उस पर्टिकुलर स्टेट में कंपटीशन कितना हाई होता है, पिछले एक दो साल में उस कॉलेज में कितना वहां पे यूजुअली कट ऑफ रहा है उस पर्टिकुलर स्टेट में, इन सारी चीजों को देख के कट ऑफ निकाले हुए।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो सर आप जरा उन 85% सीट्स के लिए बताइए बच्चों को।
बिल्कुल सर। एक चीज और भी होती है ना सर, जैसे ना अलग अलग स्टेट में अलग अलग कोटा होते हैं, ठीक है नहीं।
हम्म।
जैसे आप पंजाब में चले जाएंगे तो वहाँ बॉर्डर कोटा भी मिलता है, बॉर्डर का कोटा भी मिलता है, ठीक है नहीं।
जी।
वहाँ पे जो 84 दंगे हुए थे उनके इफेक्टेड लोगों को भी कोटा मिलता है।
हम्म।
तो वहाँ पे बहुत तरह की कैटेगरी होती है। प्लस बच्चों एक चीज और भी होती है, जो ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का कोटा होता है, जनरली आप देखोगे कि जनरल के बिल्कुल करीब होता है, लेकिन कुछ स्टेट में बहुत ज्यादा फर्क आ जाता है कि ओबीसी और जनरल कैटेगरी के बीच का जो डिफरेंस होता है उसमें भी काफी डिफरेंस आ जाता है।
हम्म।
ये डिपेंड करता है नंबर ऑफ पॉपुलेशन और उस स्टेट में किस तरह से कोटा दिया जा रहा है उस पर भी डिपेंड करता है, ठीक है नहीं। अब जैसे कि 85% स्टेट के कोटा के हिसाब से देखें साहब, ठीक है नहीं, तो यूपी में कट ऑफ लगभग 612 के आसपास जानी चाहिए, ओबीसी की मैंने लिख दी 610 के आसपास जानी चाहिए। यूपी में नंबर ऑफ सीट्स थोड़ा सा बढ़ी भी है, ठीक है नहीं, इस वजह से भी कट ऑफ लगभग पिछले साल के आसपास ही रहनी चाहिए। पिछले साल देखोगे तो लगभग 610 के आसपास कट ऑफ गई है, बिहार में 615 जाएगी, राजस्थान में 630 होगी, उसी रेशियो में ओबीसी की थोड़ी सी उससे कम मान लो, एक से दो नंबर, ठीक है नहीं। हरियाणा में 615 है, लेकिन यहाँ पे ओबीसी कैटेगरी की कट ऑफ थोड़ा और कम जाती है, लगभग 600, ठीक है नहीं। पंजाब में ऐसे 586, दिल्ली में 670, दिल्ली कट ऑफ देख सकते हो बहुत हाई जाती है बच्चे, ठीक है नहीं। महाराष्ट्र की 587, इसी तरह से बाकी सभी स्टेट की भी होगी। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नहीं तो ये आपको ऑफिशियल अपने चैनल के ऊपर, ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल से भी जाके डाउनलोड कर सकते हैं। अड्डा, Doctor's Adda के नाम से आपको ऑफिशियल यूट्यूब टेलीग्राम का चैनल मिल जाएगा बेटा, ठीक है नहीं। और ये बाकी स्टेट की केरला, त्रिपुरा, उत्तराखंड, उत्तराखंड की कट ऑफ कम जाती है, इन सारी स्टेट की कट ऑफ थोड़ा कम जाती है, ठीक है नहीं। और इस तरह से इन सबका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
और ये बेटा हम सिर्फ एक वीडियो बनाने के लिए आपको ये कट ऑफ्स नहीं दे रहे हैं। हमारा इस कट ऑफ को देने का एक बड़ा इंटेंशन ये है कि आप अभी डिसाइड कर सकते हैं कि आप ड्रॉप लेना चाहते हैं कि नहीं लेना चाहते। ये एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है कि आपने जो स्कोर काउंट किया वो स्कोर कहाँ तक पहुंच रहा है, क्या वो इस कट ऑफ के ऊपर पहुंच रहा है, क्या इस कट ऑफ के नीचे पहुंच रहा है। तो इस बेसिस पे, इस डेटा के आधार पे आप अपना डिसाइड करिए। और भी कई सारे फैक्टर्स होते हैं, ड्रॉप लेना है कि नहीं लेना है, लेकिन आपके पास में एक लॉजिकल रीजन होना चाहिए कि हमें ये स्कोर आ रहा है, ये कट ऑफ है, हम उसके ऊपर है, तो इतना हमें बहुत ज़्यादा वापस ड्रॉप लेने की ज़रूरत नहीं है या फिर ड्रॉप लेने की ज़रूरत है। ये डिसीजन में आपको हेल्प मिले, इसीलिए हम आपके लिए ये सारी चीज़ें, डेटा जो भी था आपके लिए लेके आए। हम वैसे काफ़ी जो भी बच्चा ड्रॉप करना चाहता है हम उनके लिए बैच भी लॉन्च कर रहे हैं ना सर?
बिल्कुल सर, बिल्कुल।
और उस बैच के लिए आप वैसे जा सकते हैं अड्डा 24/7 ऐप के ऊपर और वहां से आप एडमिशन ले सकते हैं। न्यूट्रॉन बैच उनका नाम है, है कि नहीं?
बिल्कुल सर।
तो न्यूट्रॉन में आप एडमिशन ले सकते हैं।
और सर काफी कम फीस रखी है, ठीक है ना।
हम्म, बहुत कम है।
हाँ।
और genuinely we have so many good teachers, so many good teachers, we we have so many experienced teacher. Jagraj sir की जैसे बात करो, उनका बहुत बड़ा एक्सपीरियंस है ऑफलाइन में। फिर हमारे पास केमिस्ट्री के लिए आलोक सर भी है, 20 साल से पढ़ा रहे हैं केमिस्ट्री।
बिल्कुल।
तो आप समझ लो कि हमारे यहाँ पे आपको डिटेल में पढ़ाया जाएगा, पूरा पढ़ाया जाएगा, जहां आपकी वीकनेस थी उस पे पहले वार किया जाएगा। इसीलिए कोशिश हमने ये करी है कि पहला एक महीना आपको जितना रगड़ ले हम बेसिक्स में, जितना आपको, जैसे फिजिक्स में बच्चे कहाँ अटकते सर, उनको पता चलता है हम लास्ट चैप्टर में आए हैं और उनको पता चला क्रॉस प्रोडक्ट करना नहीं आता, डिटर्मिनेंट्स लेने नहीं आता, वेक्टर सॉल्व करने नहीं आता है।
बिल्कुल।
इन सारी चीजों के ऊपर पहले हम वार कर ले, पहले ही उसको घसीट ले, ताकि आखिरी में आपको कभी प्रॉब्लम नहीं आए। हम आपको एक बहुत ही स्ट्रेटेजी वाइज पढ़ाएंगे, तो इससे ज्यादा तो मेरा कहना भी यहाँ लाजमी नहीं है, क्योंकि इससे जितना शब्दों से बयां करो उतना कम है।
बिल्कुल।
हम वैसे जगराज सर और आप हमारे साथ में सीखने के लिए, जगराज सर और मेरे साथ में सीखने के लिए आप हमारे बैचेस खरीद सकते हैं। जैसे मेरा कोड है पीटीपी और जगराज सर का तो बहुत बढ़िया कोड है <laughs> तो ये
जस्सी। और बच्चों फीस हम लोगों ने लगभग समझ लो एक महीना जितना मेस का आप देते हो ना, लगभग इतनी फीस, यानी कि अड़तीस सौ रुपए के आसपास फीस है।
ये डिस्काउंट मिलेगा जब आप कोड लगाओगे, अदरवाइज नहीं मिलेगा।
और ये बहुत जेन्युइन। बिल्कुल बिल्कुल बेटा, आपको कोड लगाना पड़ेगा, आप आसानी से कोड आप जा, मिल जाएगा, कोड की कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है नहीं।
हम्म इवन मैं सर एक बात ऐड करना चाहूंगा, आप बोलो उसके पहले।
हम्म।
आप इस चैनल पे जाके देखिए, बायोलॉजी में जो भी जगराज सर ने पढ़ा है, केमिस्ट्री में जो भी आलोक सर ने पढ़ा है, फिजिक्स में तो हमने सिर्फ टोटल मिला के सर आठ से नौ ही सेशन लिए थे लाइव, और 25 क्वेश्चन मैच हो गए हैं।
बिल्कुल बिल्कुल सर,
तीन से चार सवाल तो वो मैच हुए हैं जो मैंने सवाल कराया उसमें सिर्फ डेटा बदल के आ गया। और एक, एक तो कॉन्सेप्ट, दो कॉन्सेप्ट ऐसे आए सर कि जो आउट ऑफ सिलेबस रखे थे नीट ने, उसको भी मैंने बताया कि आपको ये पता होना चाहिए और एग्जैक्ट उसके ऊपर सवाल आया जो मैंने करा था उसी पैटर्न पे। तो हम जो पढ़ा रहे हैं उसके बेसिस पे बहुत कुछ आ रहा है, और इसीलिए ये बहुत जरूरी है कि आपके कुछ मार्क्स हम शॉर्ट शॉर्ट करके रखें, मतलब मेजोरिटी मार्क्स आपके हम शॉर्ट शॉर्ट करके रखेंगे, बाकी जो वेरिएशन दो चार सवाल का होगा उसी में आपका दिमाग लगना होगा वहां पे, है ना।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो बच्चों जल्दी जुड़ो और अपनी प्रिपरेशन जितनी जल्दी शुरू करोगे उतना ही अच्छा होगा, क्योंकि आप शुरुआत अच्छी करेंगे तभी अंत अच्छा होगा, ठीक है नहीं। जितना लेट करते जाओगे उतना अपना आप टाइम वेस्ट करोगे। अगर तुम ये सोच रहे हो कि सेल्फ स्टडी कर लेंगे तो सेल्फ स्टडी उतनी अच्छी मोमेंटम के साथ नहीं कर पाओगे। तो आप जितनी जल्दी जुड़ोगे उतना अच्छा मोमेंटम मिलेगा, ठीक है नहीं।
हम्म
बाकी पढ़ते रहो, खुश रहो और मुस्कुराते रहो।
और इसीलिए इस चीज को जरूर याद रखें, don't worry be happy.
बी है।
मिलते हैं फिर अगले क्लास में, तब तक के लिए bye bye, see you and take care.
Thank you.